हेलो दोस्तों, आप सभी का फिर से स्वागत है आपके अपने channel exam news by Uday sir में। दोस्तों, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी मदद करेगी आने वाले एग्जाम में। और दोस्तों, इस वीडियो में जो मैं आपके लिए खासियत बता रहा हूँ, जो इस वीडियो की खासियत है, वो प्रश्न है इस वीडियो में जो आपके 2018-19 में ऑनलाइन एग्जाम हुए थे, उनमें से 50 प्लस अच्छे प्रश्न है, जो हार्ड लेवल के प्रश्न हैं, वो लेकर आए हैं हम आप सभी के लिए। तो दोस्तों, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा फॉरवर्ड कर दें और अपने बहन भाई से चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करवाएं और सभी ग्रुप में शेयर करें एक बार सभी। और दोस्तों, कमेंट और लाइक और शेयर ज़रूर करना अगर वीडियो अच्छी लगे तो। तो दोस्तों, मेरा पहला प्रश्न है आप सभी के लिए, जैसे कि आप देख पा रहे हैं, महेंद्र प्रताप चंद एक प्रसिद्ध कवि हैं और उनका काव्य भाषा में कौन सा है, तो किस भाषा के कवि थे, किस भाषा में कविताएं लिखते थे, और इसका जो राइट आंसर होगा उर्दू। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, अभयम महिलाओं के लिए हरियाणा सरकार ने कौन सा हेल्पलाइन नंबर जारी किया था? तो इसका जो राइट आंसर है, जो नंबर जारी किया था 181। कौन सा नंबर जारी किया था? 181। दोस्तों, सारे प्रश्न एग्जाम में पूछे गए हैं, बिल्कुल जितने भी हम कवर करेंगे 50 प्लस प्रश्न इस वीडियो में। तो नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, देसी रियासतों में लोगों के संगठन द्वारा चले राष्ट्रीय आंदोलन को क्या कहते हैं? तो इसका जो राइट आंसर होगा प्रजामंडल आंदोलन। हरियाणा का कौन सा शहर सूचना तकनीक का मुख्य हब है? हरियाणा का कौन सा शहर सूचना तकनीक का मुख्य हब है? और इसका जो राइट आंसर होगा गुरुग्राम। भारतीय सिंगर रूपिंद्र हंडा का जन्म हरियाणा के किस जिले में हुआ था? तो मैं आपको बता दूं, ये एक गायिका हैं रूपिंद्र हंडा और इनका जो जन्म है वो सिरसा में हुआ है। तो इसके बारे में बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं प्रश्न। और एक है यशपाल शर्मा, उनका संबंध भी कई बार पूछा गया है, वो किससे संबंधित हैं, वो भी एक अभिनेता हैं, बार बार पूछा जाता है। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, यमुनानगर में भारत स्टार्च एवं केमिकल लिमिटेड की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो इसका जो राइट आंसर होगा 1938 में। और यमुनानगर हरियाणा के उत्तरी पूर्वी क्षेत्र में है और यहाँ पर एक स्थान है यमुनानगर में छछरौली, जहाँ पर सबसे अधिक बारिश होती है, उसे हरियाणा का चेरापूंजी भी कहते हैं। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान किसे हीरोइन ऑफ 1942 की उपाधि प्राप्त हुई? बिल्कुल अच्छा प्रश्न है, इनका हरियाणा से संबंध है, अरुणा आसफ अली। तो इसे हीरोइन ऑफ 1942 की उपाधि दी गई थी। अगला प्रश्न, ज्ञानोदय समाचार पत्र जो हिसार से प्रकाशित होता है बिल्कुल, और ये कैसा पत्र है? साप्ताहिक, ये भी एग्जाम में पूछा गया है। तो हमारी जो खासियत है, हम आपके लिए अच्छे प्रश्न लेकर आते हैं हमेशा, इजी प्रश्न हम बिल्कुल नहीं करवाते हैं। और प्ले लिस्ट में हमने बहुत सारी वीडियो अपलोड की हैं, अगर किसी भाई ने वो हरियाणा जीके से संबंधित वीडियो नहीं देखी तो प्लीज़ एक बार ज़रूर चेकआउट कर लें। सारी वीडियो हैं उसमें, कम से कम 70 प्लस वीडियो डाली हैं और हार्ड लेवल की वीडियो करवाई हैं जितनी भी हैं, सारे प्रश्न हार्ड लेवल के हैं उसमें, तो ज़रूर चेक कर लें एक बार प्ले स्टोर में जाकर, वहाँ से आपको मिल जाएगी प्ले लिस्ट। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, हरियाणा और राजस्थान के बीच कौन सा प्रमुख तीर्थ स्थल है? और इसका जो राइट आंसर होगा, हरियाणा और राजस्थान के बीच कौन सा प्रमुख तीर्थ स्थल है? ढोसी तीर्थ स्थल, जो कि आपका कहाँ पर है? महेंद्रगढ़। भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन की ग्रांड ओल्ड लेडी किसे कहा जाता है? और इसका जो सही आंसर होगा अरुणा आसफ अली, इसी के बारे में मैंने अभी जानकारी दी थी आपको। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, कौन सा पर्व राजा नाहर सिंह के महल में मनाया जाता है? कार्तिक संस्कृत पर्व। कौन सा कार्तिक संस्कृत पर्व मनाया जाता है? राजा नाहर सिंह के महल में। मिस वर्ल्ड 2017 बनी मानुषी छिल्लर, यह खिताब जीतने वाली भारत की कौन सी महिला थी? तो बिल्कुल सही आंसर है। पहले मैं आपको बताता हूँ, मानुषी छिल्लर का जो संबंध है झज्जर बहादुरगढ़ से है और ये मिस वर्ल्ड बनी थी, भारत की कौन से नंबर की बनी थी? छठी बनी थी, 2017 में बनी थी। यहाँ से प्रश्न पुट हो सकता है। और एक बीमारी है आपकी एनीमिया की, ये ब्रांड एम्बेसडर है हरियाणा के अंदर। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, National research centre on equines किस जिले में है? और इसका जो सही आंसर है हिसार। पीडीएफ डाल देंगे, बिल्कुल सुबह वाली पीडीएफ भी हमने अपलोड नहीं की, उसे भी जल्दी अपलोड कर देंगे। टेलीग्राम चैनल पर लिंक मिल जाएगा आपको, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से आप ज्वाइन कर सकते हैं टेलीग्राम चैनल। अगला प्रश्न देखते हैं, माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली जुड़वा बहनें हरियाणा की कौन सी हैं? एक तानसी है और एक नुक्शी मलिक है। तो ये जुड़वा बहनें हरियाणा की। और कमेंट करके हमें ये बताना ये किस डिस्ट्रिक्ट से इनका संबंध है, हमें आपकी कमेंट का इंतजार रहेगा। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, नारनौल किस खनिज के लिए प्रसिद्ध है? लोह अयस्क के लिए प्रसिद्ध है नारनौल, और ये आपका कहाँ पर है? महेंद्रगढ़। हरियाणा के कौन से प्रमुख जैन कवि हैं? जी हाँ, सुंदर दास, ये हरियाणा के प्रमुख जैन कवि हैं और इन्होंने अहीर भाषा के 200 शब्दों का प्रयोग किया था। यहाँ से प्रश्न पूछा जा सकता है। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, गरीब लड़कियों के कल्याण के लिए हरियाणा में कौन सी परियोजना शुरू की गई है? आपकी बेटी अपना धन, आपकी बेटी अपना धन। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, किस रियलिटी शो को अतिथि जज के तौर पर फरीदाबाद हरियाणा की ऋचा शर्मा द्वारा जज किया गया था? उस रियलिटी शो का नाम पूछा गया है, ये एग्जाम में पूछा गया था। जो जीता वही सिकंदर, ये एग्जाम में पूछा गया था। 2018 में ये एग्जाम में आया था, जो ऑनलाइन एग्जाम हुए थे उनमें ये प्रश्न पूछे गए हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, हरियाणा में किस व्यक्ति को आदम जाति का प्लेटो कहा जाता है? और इसका जो राइट आंसर होगा सूरजमल। यूएस आधारित बड़ी टेको कंपनी ने अपना पांचवा साइबरेज कहाँ लॉन्च किया है? और इसका जो राइट आंसर होगा गुरुग्राम के अंदर। ब्रिटिश सरकार के दौरान हरियाणा के जेलदार कौन थे? बिल्कुल सही आंसर होगा इसका चौधरी नंदराम सैनी। ये ब्रिटिश सरकार के समय हरियाणा के प्रमुख जेलदार थे। अच्छा प्रश्न है, बिल्कुल काफ़ी अच्छा प्रश्न है। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, फरीदाबाद हरियाणा की हिमानी कपूर कौन सी प्रसिद्ध सिंगिंग रियलिटी शो में दूसरे स्थान पर रही? और इसका जो राइट आंसर होगा सारे गामा पा चैलेंज हुआ था 2005 में, उसमें दूसरे स्थान पर रही थी। अच्छा प्रश्न है, अब ये मेरे हिसाब से शो बंद कर दिया गया है। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, हरियाणा राज्य में श्रम नीति किस वर्ष अस्तित्व में आई या कब लागू की गई? 2006।
हुड्डा का विस्तार रूप क्या है? हरियाणा अर्बन डेवलपमेंट अथॉरिटी। तो इसकी फुल फॉर्म पूछी गई है, हरियाणा अर्बन डेवलपमेंट अथॉरिटी। ये बार बार रिपीट होते हैं प्रश्न, या फिर पूछ लेगा हरियाणा अर्बन डेवलपमेंट अथॉरिटी का शॉर्ट नाम क्या है? हुड्डा। सर्प पूजा का त्यौहार हरियाणा में क्या कहलाता है? गोगा नवमी कहलाता है, बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न देखते हैं, हरेडा के माध्यम से ऊर्जा विकसित करने की कैसी नोडल एजेंसी है? और ये गैर पारंपरिक है, बिल्कुल यहाँ से बार बार पूछा जाता है, अच्छा प्रश्न है। रण निमंत्रण के लेखक कौन है? खुशीराम शर्मा, इनका संबंध हरियाणा से, अच्छा प्रश्न है। छोटे शहरों का प्रशासन किसके द्वारा चलाया जाता है? तो इसका जो सही आंसर होगा नगर पालिका के द्वारा। छोटे शहरों का प्रशासन किसके द्वारा चलाया जाता है? नगर पालिका के द्वारा। हरियाणा राज्य उत्तर में कर्क रेखा से कितनी मील है, यानी कि कितनी दूरी पर है? 300 मील। अच्छा प्रश्न है, किससे? कर्क रेखा से, बिल्कुल अच्छा प्रश्न। मोरनी की पहाड़ी और टिपरा श्रेणी किसके द्वारा अलग होती हैं? घग्गर नदी के द्वारा अलग होती हैं। और मोरनी की पहाड़ी आपकी कहाँ पर है? पंचकुला में, जिन्हें शिवालिक की पहाड़ियाँ भी कहते हैं वहाँ पर। हरियाणा में शॉल कहलाती है फुलकारी। एक संयोजक होता है चौप, शॉल, फुलकारी, तो इसका जो सही आंसर होगा फुलकारी। बार बार ये एग्जाम में पूछे जा रहे हैं, अलग लेवल के कुछ प्रश्न हैं। ये जो प्रश्न मैं आपको करवा रहा हूँ, खासकर ये ग्रुप डी से स्टार्ट हो गए थे ऐसे हार्ड प्रश्न। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, हरियाणा के विधिमंडल ने हरियाणा नगर निगम संशोधन बिल कब पारित किया? और इसका जो सही आंसर है 30 मार्च 2016। हरियाणा शुरू करने वाला पहला राज्य है महिला पुलिस स्वयं सेवक, बिल्कुल अच्छा प्रश्न। हरियाणा को क्या कहा जाता है? तो एक प्रश्न ऐसा ही पूछा था, हरियाणा को क्या कहा जाता है, चार ऑप्शन थे उसमें, तो उसमें से जो राइट आंसर माना गया है भारत की गेहूं की टोकरी। तो प्रश्न यहाँ से पुट हो सकता है, भारत की गेहूं की टोकरी किसे कहते हैं? हरियाणा को। उर्दू काव्य का पहला घोषणा पत्र किसके द्वारा लिखा गया? अल्ताफ हुसैन हाली। इसी की याद में हाली पुरस्कार दिया जाता है। और इसका जन्म कब हुआ? अठारह सौ सैंतीस, पानीपत। खाने के संबंध में हरियाणा को क्या कहते हैं? रोटी की भूमि। तो देख ले कैसे कैसे प्रश्न पुट हो रहे हैं। खाने के संबंध में हरियाणा को क्या कहते हैं? रोटी की भूमि। हरियाणा की विधानसभा संविधान की अनुसूची में शामिल विषयों पर कानून पारित करती है, किसके तहत करती है? सातवीं सूची के तहत। अच्छा प्रश्न है। हरियाणा शब्द का प्राचीनतम वर्णन किसमें मिलता है? चाहमान है, इसमें हरियाणा का प्राचीनतम वर्णन मिलता है। बिल्कुल अच्छे लेवल का प्रश्न है। किसमें मिलता है? चाहमान में मिलता है। भिवानी नहर कहाँ से निकाली गई है? और इसका जो राइट आंसर होगा भागड़ा नहर से निकाली गई है भिवानी नहर। सबसे अधिक बार हरियाणा के कौन विधानसभा स्पीकर रह चुके हैं? बिल्कुल राइट आंसर होगा हरविंदर सिंह चड्डा। तो सही आंसर क्या? हरविंदर सिंह चड्डा।
नेक्स्ट प्रश्न, मुस्तफ़ाबाद का नया नाम क्या है? तो इसका जो राइट आंसर है सरस्वती नगर। करनाल का युद्ध किस किस के बीच लड़ा गया? नादिर शाह और मोहम्मद शाह के बीच हुआ था करनाल का युद्ध। अच्छे प्रश्न है। अनंगपुर बांध को किस दूसरे नाम से जानते हैं? और इसका जो सही आंसर होगा ग्रेवटी बांध। तो अनंगपुर बांध को किस दूसरे नाम से जानते हैं? ग्रेवटी बांध। तो नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, सूरदास किस मुगल शासक के समकालीन थे? और इसका जो राइट आंसर है ये अकबर के समकालीन थे। इनके दो गुरु थे, एक हरिदास और वल्लभाचार्य। तो बार बार ऐसे प्रश्न पूछे जाते हैं। सूरदास का जो संबंध है सीही है, सीही गांव है, और सीही गांव आपका कहाँ पर है? फरीदाबाद के अंदर है। और इसी के नाम से एक मेट्रो स्टेशन है बल्लभगढ़ के अंदर, फरीदाबाद के अंदर। तो दोस्तों 50 प्लस प्रश्न कवर कर दिए हमने बहुत ही जल्दी और मात्र ज़्यादा समय भी नहीं लगा, लगभग 10-11 मिनट लगी हैं। तो सारे प्रश्न अच्छे थे। और दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ कमेंट करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और दोस्तों आप सभी ने वीडियो यहाँ तक देखी, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।